Hello friends, welcome to my channel Shweta's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Rajasthani Gatte ki Sabji, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगता है। इसे आप लंच में या डिनर में कभी भी इंजॉय कर सकते हैं, चपाती के साथ या फिर राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो ऐसे ही easy delicious and quick recipe के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, subscribe and hit the bell icon for new recipe and comment करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। और ये गट्टे की सब्ज़ी तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने एक कप बेसन ले लिया है। अब इसमें कूटा हुआ धनिया, जीरा, सौंफ और अजवाइन, इसको मैंने ऐसे ही कूट लिया था, क्रश कर लिया था। वन टीस्पून डालेंगे इसमें। फिर पिंच ऑफ हल्दी, half teaspoon, one teaspoon red chilli powder डालेंगे इसमें। नमक स्वाद के अनुसार और घी डालेंगे, जिससे कि ये बहुत ही गट्टा जो बनेगा ना हमारा सॉफ्ट बनेगा। उसके बाद दही, इसमें पानी नहीं डालना है, इसको दही से ही इसका एक अच्छा सा डो बनाएंगे जिससे हम गट्टा बनाएंगे। अब वन टीस्पून ऑयल डालेंगे इसमें, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हाथों से इसका एक स्मूथ डो रेडी कर लेंगे। स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि ये बहुत स्टिकी है, लेकिन इसको अच्छे से आप मसलिएगा हाथों से तो ये सॉफ्ट हो जाता है बिल्कुल। जब तक कि ये नॉन स्टिकी ना हो जाए तब तक आपको इसे मिक्स करना है और पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। जितना मैंने दही डाला है ना उससे ही ये हो जाएगा। देखिए बिल्कुल इस तरह से हो जाएगा। अगर हाथों में फिर भी चिपक रहा है तो थोड़ा सा हाथों में ऑयल लगा के इसको स्मूथ कर लीजिए। और बहुत हार्ड नहीं बनाना है, नहीं तो जो गट्टा हम बनाएंगे ना वो सब्जी में डालने के बाद बहुत हार्ड हो जाएगा। अब इसका छोटी-छोटी लोई बना लेंगे और इस तरह से सिलिंड्रिकल शेप दे देंगे इसको, बिल्कुल इस तरह से। इसका थिकनेस बस एक इंच ही होना चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं और बहुत ज़्यादा पतला नहीं। अब पानी को बॉईल करेंगे। पानी का टेम्परेचर बिल्कुल हाई होना चाहिए। उसके बाद इसमें हम जो गट्टा हमने बनाया है उसको डालेंगे और इसको मीडियम फ्लेम पर बॉईल करेंगे। इस टाइम पर आप फ्लेम को बिल्कुल लो ना रखें। जब भी ये गट्टा डालें आप उबलने के लिए, पकने के लिए, तो उस टाइम पर हाई फ्लेम पर पानी उबलते रहना चाहिए। उससे भी गट्टा के हार्ड होने और सॉफ्ट होने पे फ़र्क पड़ता है, तो इस बात का भी आप ध्यान रखें।
जब गट्टा के ऊपर बबल थोड़ा थोड़ा दिखने लगेगा, उसका मतलब कि ये हो गया है। अभी दिख रहा है ना तो फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको निकाल लेंगे। थोड़ा सा जब ठंडा हो जाएगा, देखिए इसके ऊपर जो बबल्स आया है ना, उससे पता चल रहा है कि ये सॉफ्ट होगा। अब इसको हम काट लेंगे। आप शेप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं, छोटा बड़ा। देखिए कितनी आसानी से कट रहा है, बहुत ही सॉफ्ट बना है ये। तो आप घी ज़रूर डालिएगा इसके डो में और थोड़ा सा ऑयल, जिससे ये बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। अंदर से भी आप देख सकते हैं किस तरह बना है। अब इसको आप चाहे तो फ्राई कर सकते हैं, सैलो फ्राई कर सकते हैं या डीप फ्राई कर सकते हैं, या फिर बिना फ्राई किए भी करी में डाल सकते हैं। लेकिन मैंने सैलो फ्राई किया है। टू टीस्पून मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, जब वो अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा उसके बाद हाई फ्लेम पर इसको सैलो फ्राई कर लेंगे। इसे आप एज ए स्टार्टर भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। बस एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसको सैलो फ्राई कर लेंगे, जिससे क्या होगा कि इसके ऊपर एक गोल्डन कलर आ जाएगा और ये बहुत ही अच्छा सा शेप में आ जाएगा। करी में डालने के बाद ये बहुत घुलेगा नहीं, बिल्कुल इस तरह से बरकरार रहेगा। अब कड़ी के लिए एक दही का पेस्ट रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने फोर टेबल स्पून दही ले लिया है। उसमें वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, फिर हाफ टी स्पून जीरा powder, one teaspoon red chilli powder, उसके बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी कलर के लिए डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। दही को हमें बहुत ही अच्छे से फेंटना है ताकि जब हम इसका ग्रेवी बनाएं तो ये फटे नहीं। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें, बहुत ही अच्छे से इसको फेंट लें। उसके बाद जिस पैन में मैंने सैलो फ्राई किया था उसी ऑयल में वन टीस्पून घी डालेंगे और थोड़ा सा हींग और जो मसाला हमने क्रश करके गट्टे में डाला था ना, वही वाला मसाला वन टीस्पून, फिर दो सूखी लाल मिर्च, एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। इसमें कूटा हुआ जो धनिया, जीरा, सौंफ और अजवाइन डालते हैं ना, उससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें one teaspoon ginger garlic paste डालेंगे। आप चाहें तो चॉप करके भी डाल सकते हैं। अगर आप अनियन नहीं खाते तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, थोड़ा सा ब्राउन करने के बाद इसमें दही वाला जो हमने पेस्ट रेडी किया है उसको डालेंगे। इस टाइम पर आप फ्लेम को हाई रखें और इसको स्टर करते रहें ताकि दही फटे नहीं, जब तक कि एक अच्छा सा इसमें उबाल ना आ जाए। इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। बस इसको चलाते रहें।
अब इसके बाद इसको ढक देते हैं। दो मिनट के बाद देखिए इसका कलर कितना चेंज हो गया है। इसको चलाते रहेंगे तो आपका दही कभी नहीं फटेगा। अब इसमें जो गट्टा हमने रेडी किया था उसको डालेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसमें जो गट्टा हमने उबाला था, जो पानी बचा था ना, उसको डालेंगे। इससे ग्रेवी भी थिक हो जाएगी और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो जब भी हम गट्टा उबालते हैं तो उसको पानी जो उसका बचता है ना, तो उसे आप फेंकिए नहीं। अब इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और इसको ढककर पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर। अब देखिए इसका ग्रेवी बहुत ही अच्छा बन गया है। अब इसमें हम वन टीस्पून कसूरी मेथी डालेंगे और बस एक मिनट के लिए और ढककर इसको कुक कर लेंगे। बहुत ज़्यादा देर नहीं करना है। अब एक मिनट के बाद देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में ही। अब इसमें हरा धनिया डालेंगे और गर्मा-गर्म आप इसको सर्व कीजिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये सब्ज़ी और हेल्दी भी होता है। तो आप एक बार अगर ट्राई करेंगे तो इसे आप ज़रूर दोबारा बनाना पसंद करेंगे। ऐसे ही easy delicious and quick recipe के लिए please like, subscribe and hit the bell icon for new recipe and comment करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। और ये वाली सब्ज़ी तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर ये पसंद आए तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.